आप सभी छात्रों का स्वागत है तो छात्रों आज की इस वीडियो में हम ले करके आचुके हैं जो कक्षा 9वी के बच्चु का आपका baseline test होने वाला है उसके लिए आपका जो गड़ीत का पेपर है वो पूरा इस वीडियो में हम लेकर के आचुके complete solution के साथ सभी एक एक प्रशनों के उत्तर आपको इस वीडियो में बताएज आएगे जैसा कि आप सभी को पता होगा कि आपके देखिए मत्यप्रदेश के सभी government school में जल्दी कक्षा 9 के बच्चों का कक्षा 9 के जो बच्चे हैं उनका जल्दी जो बेसलाइन डिस्ट लिया जाएगा तो इस वीडियो में आपको पूरा को पूरा 110 प्रेशन ये आपका रियल कोश्चन पेपर है यही कोश्चन पेपर आपको जो पूछा जाएगा तो इस वीडियो को लाट तक देखे और पेपर में गर्दा उड़ा कर आईए तो चले चातरो आज का ये वीडियो हम सुरू कर लेते हैं और आनने सभी सब्चेक्ट के जो आपको पेपर स्केलिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये हुए हैं फिर आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं तो चले चातरो आप ये वीडियो हम सुरू करते हैं तो देखे बेसलाइन आप देखे देख सकते हैं बेसलाइन 2022 तेविस का कोश्चन पेपर है कक्षा देखे आपका 9 है दिनांक आपको जिस भी दिन होगा आपको लिख देना है विससे आपका देखिया आप यह गड़ी तहां पर देख सकते हैं इसके बाद देखिया नाम में आपको अपना नाम लिखना है और स्कूल के नाम में अपने स्कूल का नाम प्रापतांग आपके School के Teachers लिखेंगे Link देखिए लड़्के में आपको यदि लड़का है तो लड़कों में टीक लगाना है लड़की है तो आप उसमें लड़के में टीक लगा देना है इस तरीखे से इसके बाद आपको टूटल पशांसा अंक का होगा कुल प्राप्तां का आप जितने भी अंक प्राप्त करेंगे आपके टीचर्स के दोराय लिखा जाएगा इसके बाद एकि छातरों विध्यारती के लिए ध्यान देने योग के बाते दी गई है तो इसको हम देखिए इग्नोर करेंगे तीन चीज़े आपको देगए इसको आपको पेपर देने से पहले लिखने से पहले आपको अच्छी तरीकी से पढ़ लेना है इसके बाद देखिए हम डायरेक्ट की कोश्चन की तरफ बढ़ेंगे तो पहला कुश्चन चातरो की खाली बॉक्स में सही संख्या लिखिए जिसमें आपको क्या बोला गया है कि 432 का 5 से गुणा कीजिए तो जब आप इसका गुणा करेंगे तो पहले वाले कुश्चन का अच्छा चातरो आपको लिख देना है 260 260 इसका राइड अंसर हो जाएगा यदि आप देखिए चाही तो गुणा करके लिख शक्ते हैं मैंने आपके लिए देखिए पूरे अंसर तयार की है आपको अंसर के साथ मैं आपको बताने वाला हूं पूरा तो आपको 260 लिख देना है इसके बाद आपके दूसरा है दिये गए प्रश्ण को हल करके बॉक्स में उत्तर लिखिए देखिए बॉक्स में आपको उत्तर लिखना है तो देखिए 537 भागी 6 तो इसमें भागपल आपका कितना आएगा जब आप इसमें 6 का भाग दोगे आप 500 साइटेस में तो देखिए इसमें आएगा भागपल 99 89 इसमें भागपल आएगा और स्थ्फल शात्र आएगा आपका इसमें 3 तो आपको ये लिख देना है इसी प्रकार से देखिए तीसरा एक वरगा कार खेद की भुजा की लंबाई 40 मीटर है तो खेत का परिमाप है तो खेत का परिमाप आपको देखी ग्यात करना है तो देखी चातर कुछ इस तरीके से आपको देखी दियाग है तो आपको देखी क्या होता है चार गुडित आपको देखी इसमें क्या होता है भुजा तो 4 गोड़ी तो 4 गोड़ी तो आपको देखी 40 करना है तो 4, 4, 6, 160 देखे आपका इसका right answer आपका हो जाएगा तो इसमें देखे आपको लिख देना है चातरो गवला इसके बाद चातरो देखे आपका अगला question है खाली box में सही संग्या 5 तीन बटे 5 और देखे आपको जोड़ना है तो इसको जब आप जोड़ोगे तो इसका right answer हो जाएगा चातरो 7 बटे 5 इसका right answer हो जाएगा इस प्रकार देखे आपका अगला question है कि खाली box में बड़ा या फिर छोटा या फिर बराबर का निसान आपको लगाने को कहा गया है तो देखे चातरो इस तरीके से लिखना है कौन बड़ा है किस से तो आपका देखे लिखना है 18 छोटा है 20 से इसके बाद इस तरीके से नि इस तरीके से आपको यहाँ पर लिख देना है और इसके बाद इसके चौथे में लिखना है 15 बराबर है तीन गुडित 5 की तीन गुडित 5 भी आपका 15 ही होता है तो 15 बराबर 15 होगा इसके बाद इसके बाद इसके बाद इसके चातरो आगे हम जब बढ़ेंगे तो आपका इसके बाद एक चाटवा प्रश्ण के दी गई आकरती के चायक के दभाग को निम्न बिन्न के रूप में लिखे बिन्न के रूप में आपको लिखना है तो देखी चाधरो आपके यह टूटल आठ डब्बे हैं और एक डब्बा आपका देखी यहां पर एक डब्बा यह वाल रुपए का सामान खरीदा उसने दुकानदार को 100 रुपए का नोट दिया दुकानदार मोहन को कितने रुपए लुट आएगा तो इसका अंसर लिखने के लिए आपको सौ मिसे 72 को घटा देना है इसका उत्तर हो जाएगा 28 रुपए 28 रुपए इसका राइड असर आपको हो जाएगा चातरो यह आपको लिख देना है इसके बाद देखे आपका आठवा की सौरेज ने अंकित से 600 रुपए उधार लिए और सौरेज ने अंकित को 120 रुपए प्रती महा करके 100 रुपदी के वापस जो है पैलोट आए तो कर्ज चुकता होने में कितने महा लगेंगे तो इसके लिए आपको अंसर के क्लिक क्या करना है चातरो इसके लिए करना है आपको 600 अपॉन 120 आने 600 में 120 का भाग दे देना है तो चातरो इसका अंसर आपको क्या हो जाएगा 5 महा 5 महा का समय जो है लगने माला है इसके बाद देखे चातर आपका 9 कोशिन है एकला कोशिन की एक दरजन पेन की कीमत 84 रुपए है तो एक पेन की कीमत क्या होगी एक दरजन में देखिए आपकी 12 पेन होती है तो 84 बटे 12 आपको करना है तो 7 रुपए इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा साथ रुपए इसका उत्तर हो जाएगा आपको ये लिख देना है इसके बाद छातर देखे आपका दसवर प्रश्म की खाली स्थान खाली बॉक्स में सही संख्या लिखिए देखे खाली स्थान में आपको सही संख्या लिखने है बॉक्स में तो देखे आपका देखे क्या बोलगा है आठ धन 5-3-6-7 तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा 6 आपका हो जाएगा 9 इसको जब आप देखे calculate करोगे तो इसका अंसर आपका 9 हो जाएगा यह आपको लिख देना है आपके पूरे सही सही उत्तर है और यही आपका जिके पेपर आने वाला है पूरा पूरा तो रट कर जाएगे और सभी दोफ्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए इसके पाद देखे 11 एक समकुण की माप होती है समकुण की माप कितनी होती है तो चात्रों इसकी माप होती है 90 गव वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा नभी पर आपको उसमें टिक लगाके आना है इसके बाद एक चात्र आपका देखिए बार्वा है बार्वा प्रशन के हाईब का एक अक्षा में 38 चात्र थे एक अक्षा में जो 38 चात्र थे छिक्षक दोबारा प्रते एक चात्र को 4000 तौफियां दी गई तो बताईए कि सिख्षक ने कुल कितनी टॉफियां बाटी तो इसके लिए आपको चौज देखे 38 गुडित 4 कर रहा है तो इसका उत्तर हो जाएगा 152 टॉफियां 152 टॉफिया जो है सिख्षक ने सभी को बाटी इसका उत्तर हो जाएगा इसके बाद आपके तेरवा है तेरवा कोश्चन क्या आपका के दी गई अकरती में एक बटे तीन भाब को शायंकित कीजिए आपके टॉटल यहाँ पर एक बटे तीन भाब को शायंकित करना है टॉटल आपके देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे डब्बे हैं तो आपको देखिए छे डब्बोको दुछे में से दो डब्बे को बचातरो है इसमें आपको देखिए रगा देना है मतला बचायंकित कर देना है इसका आपका उत्तर हो जाएगा जैसे मैंने आप यहाँ पर कर दिया है नीले से आपको भी इसी तरीके से कर देना है इसके बाद देखिए हम आगे बढ़ेगे तो आपका 14 नंबर का कोश्चन है कि खाली बॉक्स में सही संख्या लिखिए सही संख्या आपको खाली बॉक्स में लिखनी है तो 0.3 इंटू 0.8 आपको जोगी गुणा करना है इसमें तो जब आप गुणा करोगे तो इसका देखिए आंसर आपका चातर क्या हो जाएगा 0.24 0.24 का राइट आंसर आपको लिख देना है इसके बाद देखिए पंदरवा पंदरवा कोश्चन है चातरो खाली बॉक्स में सही शंख्या लिखे देखिए 0.4 अपॉन 10 है तो इसका अंसर क्या हो जाएगा आप जब भाग देंगे 0.4 में 10 का तो इसका उत्तर हो जाएगा चातरो आपका चार चार इसका राइट आसर आपका हो जाएगा यह आपको यहाँ पर लिख देना है कोश्चन नमर 15 में इसके बाद है कि 16 अंको 4750 से बनने वारी चार अंको की सबसे छोटी संख्या है सबसे छोटी संख्या आपको बताना है तो इसका अंसर देखिए आपको चार दिया है 475, 457, 455 या फिर 754 तो चातरो इसका अंसर आपका हो जाएगा यह वाला खाव वाला 4557 यह आपका राइ हैं तो सबसे चोटे पोन संक्या देगी आपका एक Zero दू जा फिर इसके बाद को नहीं इरके इसके बाइट हो जाएका यह डैसर हो जाएका यह आपको जाना है यह दिखने फरीबारं को नहीं नहीं आपको अगathy संक्या चीखित करें, प्रतम पांच गुणा जो को लिखिये संक्या छी के प्रतम पांच गुणा जो आपको लिखना है छेदूनी बाराँ छे तरीके से चात्रों आपको यह लिख देना है इसका अंसर आपका हो जाएगा अठरवे कुश्चन का इसके बाद एक उन्निस्वा कुश्चन है कि कोई इसका खुण और एक समकोण गुण जाएगा उन्सर जेकर एक उसर प्रारंब करेंगी और एक शेमकूर्ट दिखे कि, नभी अंस का होता है, तो नभी अंस का पनाएगी, जब वो दस में जाएगी, तो इसका हो जाएगा चात्र आपका 10 में, 10 इसका राइट अंसर हो जाएगा, गावार, कोशन नमर 20 के बाद चातरों आपका अगला कोशन है कोशन नमर 21 जिसमें आपको बूल गया कि संख्या रिखा पर माइनस 5 को दर्सा ना है संख्या रिखा आपको यहां पर दी गई है माइनस 5 आपको यहां पर दर्सा ना है तो देखिए हमेसा संख्या रिखा में माइनस वाल दरसा देना है इस तरीके से माइनस 5 लिख देना है आपको इसके बाद देखिए आपका बाइस्वा कोशन है कि संख्या 3 बटे 5 के तुल एक भीन्ने लिखना है इसके तुले तो इसका अंसर हो जाएगा च्छात्रो आपका 6 बटे 10 6 बटे 10 आपका राइट आंसर आपको लिख देना है इसी प्रकार देखिए आपको अगला है कि रवी ने 3 क्रामागत दिनों में क्रामासा 4 गंटे, 5 गंटे और 3 गंटे पढ़ता है उसके प्रते दिन पढ़ने का आउसत समय क्या है तो चातर इसके लिए आपको क्या करना है इसके लिए आपको पूरे को जोड़ना है उसमें 3 से भाग देना है तो इसका अंसर आपका देखिए हो जाएगा 4 गंटे 4 गंटे इसका राइट अंसर आपको लिख देना है इसके बालत देखी च्यातिर आपका देखिए अगला कोशन है कि अगला है संख्या एक्सी से गुणा करके तीन से गटाने पर बनने वाला बीजी वेंज़क लिखे तो देखिए तीन डीकी जोचो जाएगा और टीन माईनस करेंगे तो तीन एकसो माईनस तीन तो देखिए आपको इसमें गुणा करना है तो 3 बटे 5 और 5 बटे 3 का जब आप गुणा करेंगे तो 15 बटे 15 आएगा और 15 से 15 कट जाएगा तो एक इसका अंसर आपका आजाएगा एक इसका अंसर आपका छातर आपको यहाँ पर जो हे लिख देना है इसका आपका जो हे राइट अंसर हो जाएगा इसी प्रकात देखिए Q26, Q26 में संख्या 120 को एक अनुपात दो में बाटी है तो देखिए इसका अंसर आपको लेना है x 7, 2x मान लेना है, बराबर 120, 3x plus 120, तो पहली हो जाएगी छातर आपका 40, और 2x 2 into 40 into, देखिए इसका हो जाएगा 80, इस तरीके से आपको पहली 40 और दूसरी 80, इस तरीके से आपको संख्या लिख देनी है, इसके बाद देखिए छा अंक्या 2.4 को 3 से भाग दीजे, तो जब आप 2.4 को 3 से भाग देंगे, तो छातर इसका अंसर हो जाएगा 0.8, 0.8 इसका राइट अंसर आपको लिख देना है, इसके बाद देखिए छातर आपको अगला कोशन है कि आकास को एक टेस्ट में 20 में से 16 अंक प्राप्त हुए, इस तरीके से आपको लगए, तो अंसर आपको लिखना है कि 16 बटे 20 इंटू 100, तो देखिए इसका देखिए बराबर आपका 80 प्रतिशत आजाएगा, 80 प्रतिशत इसका जो आपका उत्तर हाजाएगा आपको यहाँ पर लिख दे रहा है, इसके बाद देखिए छातर आपक इसके बाद देखिए हम आगे बढ़ेगे, तो आगे हमका तीसवा, लास्ट कोश्चन है एक आयत जिसके लंबाई और चोड़ाई 6 क्रमशा 6 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर तो आयत का परीमाप आपको यहाँ पर ग्याद करना है, तो चातर आपको अंसर आपको यहाँ प आपको यह पूरा लिक देना है, इस तरीके से आपको यहाँ पर गडीत का पेपर भी संपन हो चुका है, तो आई होप यह चातरो यह वीडियो आपको पसंद आएगा, और वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ सेल ताकि उनकी भी हल्प हो, और आने वाले सभी वीडियो को नॉटिफिकेशन पाने के लिए इस चाल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, मिलते हैं चाहतरों नेक्स्ट वीडियो में